सुप्रभाद आप सभी के लिए सबसे पहले एक बार जोड़दार ताली बजा दिजे प्लीज तैंक्यू अच्छा लगा अच्छा आप लिए कि बात बताई मुझे बारिस के दो गुंदों से घबड़ा गया आप लोग जड़ा यह सोचिए कि कारगिल में टाइगर हिल में और देश की सरहदों पे जो सेना रहती है वो किन परिष्थितियों में वहाँ पे रहती है और हमेशा ऐसी स्थिति बन जाती कभी भी गोली आगर कि उनकी छाती पे लग सकती है लेकि फिर भी वो डटे रहते हैं आप हो दे उप्रचार्ज महो दे उपस्तित अभिभाव गंग सहकर्मी विर्म वें प्यारे चात्र चात्रां तिहर तर्वे स्वतंत्रता दिवस के इस पावन उसर पर आप सभी को फिर से सुप्रभात आज से ठीक 72 साल पहले देश के प्रथम प्रधान मंत्री पंडित जवाहर लेहरू ने संग्विधान सभा के समक्ष एक सुपत लिया था उन्होंने कहा था कि वर्षों पहले हमने नियती के साथ साक्षाथकार किया था और अब समय आ चुका है कि न केवल इसे पून रूप से बलकि समग्र रूप से साकार करें अर्धरात्री के इस छण में जब लिखा खोड लगी जब सारी दुनिया एक शब्ध में लिखने की सबने सब दुनिया लिख डाली मैंने भारत मा का नाम लिखा ये है भारत माता जिसके बारे में बेदों में कहा गया है माता गुमी कि तुल ना हो आचरण की तो गंगा के साथ हो बलिदान की हो जब तो पतंगा के साथ हो इससे भी बड़ी कामना यही है हमारी अन्तिम सफर हो जब तो तिरंगा के साथ हो अभी बहुत कुछ बाती है आप सभी उत्तरपडेश के स्प्रावन भूमी से है जिसने परंवीर चक्र विजयता कैप्टेन मनोज पांडे को जन लिया है क्या कहते है इभी जड़ा ध्यान से सुनेगा मैं भारत वर्ष का हरदम अती सम्मान करता हूं यहां की चान ने मिट्टी कही घुरडान करता हूं मुझे चिंता नहीं है स्वर्ग जाकर मोच पाने की तिरंगा हो कफन मेरा यही अर्मान रखता हूं तिरंगा हो कफन मेरा यही अर्मान रखता हूं आप सभी उत्तर प्रदेश के उस पावंगंती से हैं जिसने परंविर्चक्र विजेता अब्दुल हामित को जन दिया है सुनिएगा क्या कहते हैं ऐसे वियर कि शोहरत न अता करना मौला कि बस इतना अता करना चाहे जन्नत न अता करना मौला कि शम्मा ये वतन की लोपर जब कुर्बान पतंगा हो फोठो पर गंगा हो हाथों में तिरंगा हो फोठो पर गंगा हो हाथों में तिरंगा हो शोहरत न अता करना मौला दौलक न अता करना मौला बस इतना अता करना चाहे जन्नत न अता करना मौला शम्मा ये वतन की लोपर जब परवर्दिगार मैं तेरे द्वार परले पुकार ये कहता हूं चाहे अजान ना सुने कान पर जै जै हिंदोस्तान सुने जन्मन में जन्मन में हम सब में तुम सब में जन्मन में कुच्चल देश पेम का जलद तिरंगा हो ठोटों पर गंगा हो हातों में तिरंगा हो इसके साथ अंतिक पंप्ती पेश करने जा रहा हूँ क्या हुआ होगा ज़रा सोचिए जब तेश साल का युवा करांतिकारी देश की स्वतंतरता के लिए फासी के फंदे पर हस्ते हस्ते जूल गया होगा जिसे लोग सरदार भगत सींग के नाम से जानते हैं दो पंक्तियां सरदार भगत सींग के लिए समर्फित है ध्यान से सुनेंगे कि सरदार किसन दापूर राज माता विद्यादा जाया धन्यभाग खटकण कलातों जग में प्रकाश को आया धन्यभाग खटकण कलातों जग में प्रकाश को आया तालियों की ताल दिजीगा ओ छे लंदियां पहरा बोलुतियां गजलादियां पहरा बोलुतियां पिंदा विच जगी पुकार जदों फिर शहरा शहरा बोलुतियां सोए मुलक विच बलिदा नादा सोए मुलक विच बलिदा नादा शुरू किया जगराता ओए वीर भगत सिंगवे तेरे नाले जुर गया नाता ओए वड़े वीर साथे सटी एक है भारत माता ओए वड़े वीर साथे सठी एक है भारत माता, ओए वीर भगत सिंग वे, तेरे नाल जुर गया नाता, ओए वटे वीर साथे, सठी एक है भारत माता, सठी एक है भारत माता, भारात माता की, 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 भारात माता